जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है याकूब की पत्री, उसका पहला अध्याय और उसका नवां और दसवां वचन। वचन कहता है, वरन् दीन भाई अपने उच्च पद पर गर्व करे, और दसवां वचन, और धनी अपने हीन दशा पर, क्योंकि वो घास के फूल की भांति समाप्त हो जाएगा। धन्यवाद पिता परमेश्वर, तू महान है, तू महान है परमेश्वर, तेरे वचन महान है और तेरे वचन सिद्ध है। हमें शिक्षा देते हैं, ज्ञान देते हैं, समझ देते हैं और परमेश्वर तेरे चरणों में लेकर चलते हैं। दोस्तों, ये वचन हमें क्या बताता है? वचन हमें बताता है कि जो दीन व्यक्ति है वो उच्च पद के योग्य है, वो गर्व कर सकता है। किस चीज पर गर्व कर सकता है? आइए हम सोचते हैं। दीन व्यक्ति जब आप अपने अंदर दीनता लाता है तो हमारे, जब हमारे अंदर दीनता आती है तो हमारे अंदर से क्या जाता है? घमंड जाता है, स्वार्थ जाता है, लालच जाती है, क्रोध जाता है। हालेलुया। जब हम दीनता में आते हैं तो हम अपने हर अवगुण को निकालते हैं। जब दीनता हमारे अंदर आती है तो हमसे हर अवगुण निकलता है जो परमेश्वर को पसंद नहीं है। जब दीनता आती है तो क्या आता है? समर्पण। तो क्या आता है? प्यार। तो क्या आता है? त्याग की भावना। तो क्या आता है? क्षमा की भावना। तो क्या आता है? परमेश्वर से, परमेश्वर के करीब जाना। तो दीनता हमें स्वर्ग के राज्य की ओर लेके जाती है। मत्ती, मत्ती 4:17, जब यीशु मसीह ने प्रचार शुरू किया, उन्होंने पहला वचन क्या बोला? मन फिराओ क्योंकि स्वर्ग का राज्य निकट आ गया है। और उसी, उसी अध्याय में अगर आप देखेंगे मत्ती 5:3, तो यीशु मसीह कहते हैं, धन्य है वे जो मन के दीन हैं क्योंकि स्वर्ग का राज्य उन्हीं का है। हालेलुया। वो राज्य जो निकट है आपका कब हो सकता है? जब आप दीनता में आएंगे। आपका कब हो सकता है? जब आप पर, परमेश्वर की उपस्थिति में आएंगे। दीनता हमें परमेश्वर की उपस्थिति में लेकर जाती है। दीनता का सबसे, सबसे बड़ा उदाहरण जो मेरे मस्तिष्क में आता है, जो मेरे ध्यान में आता है, और वो है मरियम का। सिर्फ मरियम जानती थी कि यीशु मसीह ने उनकी कोख में कैसे, कैसे वो उनकी कोख में आए हैं, कैसे वो उत्पन्न हुए हैं, सिर्फ मरियम जानती थी। लेकिन जब यीशु मसीह बड़े-बड़े कार्य कर रहे थे, यीशु मसीह को जब पकड़ा गया, यीशु मसीह को जब, जब, जब सैनिक कोड़े मार रहे थे, वो बैठी रो रही थी, लेकिन उसकी दीनता, उसकी दीनता ने उसे शक्ति दी थी, उसकी दीनता ने उसे संयम दिया था, उसकी दीनता ने उसे सब्र दिया था, क्योंकि वो जानती थी कि ऐसा होना है। वो जानती थी, वो दीन बनकर परमेश्वर के राज्य में थी, परमेश्वर के राज्य में थी, स्वर्ग के राज्य में वह पहुंच चुकी थी। हालेलुया।
उसकी दीनता ने, मरियम की दीनता ने उसको स्वर्ग के राज में पहुंचा दिया था, क्योंकि वही जानती थी कि यीशु कौन है, वो कैसे मेरी कोख में आया है, लेकिन फिर भी दीन बनकर वो सब कुछ देख रही थी। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। परमेश्वर महान है, उसने अपने इकलौते पुत्र को धरती पर भेजा ताकि हम दीन बने, ताकि हम, हम परमेश्वर की उपस्थिति में रहें, ताकि हम उस दीनता, उस सब्र को, उस सहनशीलता को, उस विश्वास को, उस त्याग को और क्षमा की भावना को अपने मन में लेकर चलें, क्योंकि यही खजाना है, यही खजाना है जिसके द्वारा हम परमेश्वर के राज्य में, राज्य में पहुंच सकते हैं। यही खजाना है जहां हम स्वर्ग के राज्य को पा सकते हैं। हालेलुया। मेरे भाई, मेरे दोस्तों, दीनता हमारे अंदर बहुत जरूरी है और दीनता हमें बताती है दुश्मनों को माफ करो। दीनता हमें बताती है कि अगर कोई आपके लिए, कोई आपको सताता है तो उसके लिए प्रार्थना करो। दीनता हमें बताती है कि अगर कोई आपके एक गाल पे थप्पड़ मारता है तो आप दूसरा गाल आगे कर दो। दीनता हमें बताती है कि, कि हमें गरीबों की स्तुति लेनी है, हमें, हमें, हमें गरीबों के लिए सोचना है। दीनता हमें बताती है कि अगर हमें कोई, दीनता हमें बताती है कि अगर कोई हमसे एक, आप कमीज बांध, मांगे तो हम उसे अपना कोट भी उतार के देते हैं। दीनता हमें बताती है कि अगर कोई हमें एक किलोमीटर चलने के लिए कहे तो हम दो किलोमीटर आगे चलें। दीनता हमें बताती है, दीनता हमें बताती है कि हमें दुश्मनों के दिल में अपनी जगह बनानी है। दीनता हमें बताती है कि किस तरीके से इस, इस पृथ्वी पर हमें स्वर्ग के राज्य में प्रवेश करना है। हालेलुया। दीनता हमें बताती है परमेश्वर के करीब जाना। दीनता हमें बताती है परमेश्वर के करीब रहना। दीनता हमें परमेश्वर से मिलवाती है। दीनता हमें परमेश्वर की उपस्थिति को महसूस करवाती है और दीनता हमें हर लोभ मोह से दूर करती है। धन्यवाद परमेश्वर, धन्यवाद परमेश्वर, धन्यवाद। थोमा जो कठोर हो गया था, लेकिन यीशु मसीह की दीनता उसके पास लेकर आई। यीशु मसीह ने अपने आप को दीन किया और उसके पास आए कि थोमा तो क्या देखना चाहता है, मेरे उन छेदों को देखना चाहता है जहां पर कीलें छुपी थी। वो वाचा के छेद, वो वाचा के निशान देख मेरे शरीर में, क्योंकि मैं वाचा का परमेश्वर हूं। और यीशु की दीनता ने थोमा के हृदय को परिवर्तित कर दिया। और थोमा ने पहली बार, पहला चेला था थोमा जिसने कहा यीशु तू ही परमेश्वर है, तू ही प्रभु है। हालेलुया। तो हम धन्यवाद देते हैं उस पवित्र सामर्थी नाम को। इसलिए कहते हैं कि हमारे अंदर दीनता रहे। लेकिन वचन, अगला वचन क्या कहता है, जो धनी व्यक्ति है वो अपनी हीन दशा पर, हीन दशा को समझे, क्योंकि आपका धन आपके अंदर घमंड लेकर आता है, आपका धन आपके अंदर स्वार्थ लेकर आता है, आपका धन मोहमाया के जाल में फंसाता है, आपका धन आपको गुरूर बनाता है, आपका धन आपके मन में क्रोध लेकर आता है। इसलिए Bible कहती है, वचन कहता है कि धनी व्यक्ति अपनी हीन दशा को समझे। वो हीन दशा में जा रहा है। अगर आप धन से प्यार करते हैं तो आप हीन दशा की ओर जा रहे हैं, और अगर आप दीन हैं तो आप गर्व कर सकते हैं कि आप दीन हैं, क्योंकि स्वर्ग का राज्य आप ही का है। इसलिए Bible भी कहती है कि आप एक ही स्वामी की सेवा कर सकते हैं, या तो धन की या परमेश्वर की। तो दोस्तों, हमें चुनना है कि परमेश्वर है, परमेश्वर है जिसने हमें रचा है, परमेश्वर है जिसने हमें चुना है, परमेश्वर है जिसने हमें बचाया है, परमेश्वर है जिसने अपने इकलौते पुत्र को धरती पर भेजा है और यीशु मसीह के द्वारा हमें उद्धार दिया है। परमेश्वर है, इसलिए हमें कभी नहीं भूलना है और अपनी दीनता को बना के रखना है, क्योंकि वही एक गर्व का कारण है। देखिए दोस्तों, Bible की शिक्षा अलग है, संसार से अलग है। Bible कहती है धन्य है वो जो मन का दीन है, क्योंकि स्वर्ग का राज्य उन्हीं का है। वो धन्य उसको नहीं कहती जिसके पास पैसा है, वो धन्य उसको नहीं कहती जिसके पास जिसके पास गाड़ी बंगला है, वो धन्य उसको कहती है जो मन का दीन है, जो मन का नम्र है। हालेलुया। तो हमें अपनी दीनता को स्वीकारना है, हमें दीनता में बने रहना है और गर्व के साथ प्रभु के प्रभु के राज्य में प्रवेश करना है और बने रहते हुए परमेश्वर की महिमा को पाना है। हालेलुया। धन्यवाद देते पिता परमेश्वर इस सुबह के लिए। आइए हम प्रार्थना करते हैं, प्रार्थना करते हैं इन सभी भाई बहनों के मन में इस अंतिम समय में हम अपनी दीनता को बना के रखें, क्योंकि दीनता ही हमारा गहना है, दीनता ही हमारा जेवर है, दीनता ही हमारा खजाना है और दीनता ही हमारी शक्ति है। आइए धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर यीशु मसीह के पवित्र सामर्थी नाम से मांगते धन्यवाद देते हैं। सुनने वाले हर भाई बहन के लिए आशीष, सुख और चंगाई मांगते हैं। आमीन, आमीन, आमीन।